मुझे बेघर भी कर दिया तभी मेरा लड़ने का जज्बा ये ख़त्म नहीं होगा और मेरे महाराष्ट्र के हित में मैं हमेशा लड़ती रहूँगी और इसमें कोई भी मुझे कितना भी परेशान कर ले, मुझे बेरो बेघर कर दे, रोड पे बैठकर भी जो मेरे विचार हैं मेरे महाराष्ट्र के हित में काम करने के, वो मैं करती रहूँगी। जो भी उद्धव ठाकरे जी के बारे में बोलेगा उसका घर टूटेगा, नहीं तो जेल के पीछे भेजा जाएगा। और यही सब परिणाम पूरे महाराष्ट्र में दिखने को मिल रहे हैं। बीजेपी की बी टीम या कोई भी टीम, मुझे लगता है मोदी जी के विचार हमें हमारे देश के लिए हित में लगते हैं। उनके साथ हम पहले भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। और उद्धव ठाकरे जी जिस तरीके से अपनी विचारधारा भूल गए हैं, आदरणीय बाला साहेब ठाकरे के विचारधाराओं को बहुत पीछे छोड़ दिए हैं और अपने स्वार्थ के लिए, अपने पद के लिए, अपने पोस्ट के लिए अपनी विचारधारा, आइडियोलॉजी जो छोड़ता है उसका विरोध करना तो हमें बनता है।
नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। इन दिनों पूरे देश भर में हनुमान चालीसा का मुद्दा गरमाया हुआ है, जिसकी शुरुआत महाराष्ट्र से हुई है। महाराष्ट्र में NavneetRana एक शक्तिशाली महिला बनके उभरी है, क्योंकि उन्होंने मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ने का ऐलान किया था, जिसके बाद जमकर राजनीति देखने को मिली। तो इस वक्त हमारे साथ NavneetRana खुद मौजूद है बातचीत करने के लिए। नवनीत जी, बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका Capital TV में। आपने मातोश्री के बाहर ही क्यों हनुमान चालीसा पढ़ने का ऐलान किया?
मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि जो आस्था हमारी संकट मोचन में है या राम भगवान में और जितने भी देवी संत हमारे और भगवान ये देश में वास करते हैं, हमारा अलग-अलग तरीक़ों से अलग-अलग आस्था हम सब ये देशवासियों की है। और जो संकट मेरे महाराष्ट्र में आया वो संकट दूर होना चाहिए, इसलिए हमने विनती की थी मुख्यमंत्री को महाराष्ट्र के कि आपने हनुमान चालीसा पढ़ के ये संकट को दूर करना चाहिए और हनुमान जयंती के दिन। तो ये विनती उन्होंने मानी नहीं और तब हमने यही कहा था कि अगर आप नहीं करेंगे हनुमान जयंती, हनुमान चालीसा का पाठ, तो हम आपके घर के सामने आके ज़रूर हनुमान चालीसा पढ़ेंगे। और ये संकट क्षेत्र किसानों के ऊपर जो संकट आया वो दूर होना चाहिए, बेरोज़गारी पे जो संकट आया वो दूर होना चाहिए और लोड शेडिंग का मुद्दा बहुत बड़े तरीके से वो दूर होना चाहिए। जो भी संकट है वो संकट मोचन को एक बार आपने याद करके वो संकट दूर करना चाहिए। उन्होंने नहीं किया और फिर हमने करने की कोशिश की तो उन्होंने देशद्रोह लगा दिया। आज देश में महाराष्ट्र में पहली महिला रिप्रेजेंटेटिव है जो Member of Parliament है जिसको जेल के पीछे भेजा गया। और कारण क्या? देशद्रोह बनाया गया। कारण क्या? सिर्फ हनुमान चालीसा का पाठ मैं उनके घर के बाहर रोड पे करूंगी, बस इतना।
तो क्या मातोश्री एक मस्जिद है क्या? आपको वहाँ परमिशन क्यों नहीं मिला?
यही है 153 ए जो लगता है वो हेट्रेड निर्माण करने के लिए ऑफेंस लगती है। या तो वो बिलीव नहीं करते हैं करके वो हेट्रेड निर्माण करने का मैंने कोशिश किया। अगर दो समाज जिसमें हनुमान जी में संकट मोचन में बिलीव रखते हैं और ऐसे व्यक्ति के घर के सामने अगर मैं हनुमान चालीसा पढ़ती हूँ तो कोई भी ऑफेंस मेरे ऊपर नहीं लगता है।
आपको लगता है उद्धव सरकार आपको जानबूझ के परेशान कर रही है, आप चुनौती बन चुकी हैं उद्धव सरकार की?
हंड्रेड परसेंट महिला को सभी कमज़ोर समझते हैं और जहाँ महिला मजबूत दिखती है तो जेल की आ, पीछे उसे डाला जाता है। ये मेरे भी केस में यही तरीके से महाराष्ट्र में हुआ है, पर हम महिलाएं इतनी कमज़ोर नहीं कि लड़के फिर पीछे हट जाएं। हम लड़ने वालों में से हैं, घर में बैठ के रोने वालों में से नहीं है।
जी, बीएमसी का नोटिस भी चिपकाया गया, आपको लगता है ये बदले की कार्रवाई है?
हंड्रेड परसेंट महाराष्ट्र में सिर्फ बदले की कार्रवाई ही उद्धव ठाकरे जी के माध्यम से हमारे महाराष्ट्र में हो रही है। जो भी उद्धव ठाकरे जी के बारे में बोलेगा उसका घर टूटेगा, नहीं तो जेल के पीछे भेजा जाएगा। और यही सब परिणाम पूरे महाराष्ट्र में दिखने को मिल रहे हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री जी ऑफिस में तो कभी जाते नहीं, कार्यालय में, घर में बैठ के मातोश्री में बैठकर पूरी महाराष्ट्र को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसे पीरियड में, जब कोरोना पीरियड में जब लोगों को महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे जी की मुख्यमंत्री जी की ज़रूरत थी, तब वो घर से बाहर नहीं निकले। तो मुझे लगता है कि जो तरीके से उद्धव ठाकरे जी महाराष्ट्र के विरोध में काम कर रहे हैं, घर बैठ के एक एक मिनट महाराष्ट्र का वेस्ट कर रहे हैं, मेरे बेरोजगारी पे बात नहीं कर रहे हैं, हमारे किसानों पे बात नहीं हो रही है, हमारे लोड शेडिंग पे बात नहीं हो रही है, कोई डिपार्टमेंट में बात नहीं हो रही, तो मुझे लगता है इसका विरोध करने के लिए ही मुझे लोगों ने रिप्रेजेंटेटिव बनाया। और
कंगना के घर के बाहर जिस तरह से बुलडोजर चला, बदले की कार्रवाई की गई, आपको लगता है वैसे आपके साथ भी होगा?
सी मुझे बेघर भी कर दिया तभी मेरा लड़ने का जज्बा ये ख़त्म नहीं होगा और मेरे महाराष्ट्र के हित में मैं हमेशा लड़ती रहूँगी। और इसमें कोई भी मुझे कितना भी परेशान कर ले, मुझे बेरो बेघर कर दे, रोड पे बैठकर भी जो मेरे विचार हैं मेरे महाराष्ट्र के हित में काम करने के, वो मैं करती रहूँगी।
लोग कह रहे हैं कि आप बीजेपी की बी टीम हैं, आप बीजेपी का समर्थन कर रही हैं।
सर मैं मैडम आपको एक बात बताना चाहूँगी। मैं जिस तरीके से इलेक्शन चुन के आती हूँ वो निर्दलीय इलेक्शन चुन के आती हूँ। मेरे विधायक हस्बैंड भी तीन बार निर्दलीय चुन के आते हैं और आज कोई इलेक्शन नहीं है जो बीजे बीजेपी की बी टीम या कोई भी टीम, मुझे लगता है मोदी जी के विचार हमें हमारे देश के लिए हित में लगते हैं। उनके साथ हम पहले भी थे, आज भी हैं और आगे भी रहेंगे। और बी टीम की उनको ज़रूरत नहीं है, वो खुद ही सबसे बड़ी टीम है।
आप मोदी जी का समर्थन करती हैं, आपको अगर बीजेपी से ऑफर आता है इन केस, तो आप मोदी जी के साथ जाना पसंद करेंगे?
सी मैं मोदी जी के साथ में ही हूँ। मैंने उनके पार्टी को और प्राइम मिनिस्टर जी को एज ए प्राइम मिनिस्टर मेरी इंडिपेंडेंट सीट से समर्थन भी किया है कि मैं उनके साथ खड़ी हूँ। तो टिकट मिलना नहीं मिलना क्या, उसके लिए मैंने कभी कोशिश नहीं की। मैं जनता के लिए जनता की सेवा बन के काम करूंगी और आगे भी जो विचारधारा मेरी आज है वो आगे भी ऐसे ही रहेगी।
मैम, एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, आप उद्धव सरकार को क्या चुनौती देना चाहती है? एक नकली हिंदुत्ववादी, असली हिंदुत्ववादी पे क्या बोलना चाहती है?
सी, मैं नकली हिंदू तो नहीं बोल सकती हूँ, पर मैं मेरे धर्म के प्रचार प्रसार के बीच में अगर कोई आता है तो उसका विरोध मुझे मेरा धर्म सिखाता है किस तरीके से करना है। और उद्धव ठाकरे जी जिस तरीके से अपनी विचारधारा भूल गए हैं, आदरणीय बाला साहेब ठाकरे के विचारधाराओं को बहुत पीछे छोड़ दिए हैं और अपने स्वार्थ के लिए, अपने पद के लिए, अपने पोस्ट के लिए अपनी विचारधारा, आइडियोलॉजी जो छोड़ता है उसका विरोध करना तो हमें बनता है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया मैम बातचीत करने के लिए। तो ये थी हमारे साथ महाराष्ट्र से अमरावती से सांसद NavneetRana, जो इन दिनों लगातार उद्धव सरकार पर हमला बोल रही हैं और उनका वही कहना है कि वो अपने मुद्दे से पीछे कभी नहीं हटेगी। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, Capital TV.
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।